आजानुलम्बितं भुजौ कनकावदातौ सङ्कीर्तनेकपितरौ कमलायताक्षौ। विश्वम्भरो द्विजवरो युगधर्मपालौ वंदे जगत्प्रियकरौ करुणावतारौ। नमस्त्रिकालसत्याय जगन्नाथसुताय च सभृत्याय सपुत्राय सकलत्राय ते नमः। ॐ अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्रीगौराङ्गा नित्यानन्द श्री अद्वैतचन्द्र गदाधर श्रीवासादि गौरभक्तवृन्द। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्येव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्णा कृष्णा, हरे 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 रामो हरे रामो, राम रामो, हरे हरे। तो श्री श्रीमन महाप्रभु की नवद्वीप की दिव्य लीलाओं पे हम लोग चिंतन कर रहे हैं श्री चैतन्य भागवत के माध्यम से। और कल हमने चर्चा करी किस प्रकार नित्यानंद प्रभु और हरिदास ठाकुर जैसे जैसे भी भिक्षा में जब वो जाया करते हरिनाम प्रचार के लिए तो जो भी सब घटनाएँ होती, जैसा भी होता, सब एक एक एज it is वृतांत जो हैं श्रीमन महाप्रभु को आके बताते और फिर संध्या के बाद रात्रि में श्रीवास आंगन में कीर्तन हुआ करता। ऐसे ही दिन बीते, हर रोज ऐसे ही संकीर्तन चलता और संध्या के समय तो जैसे मैंने बताया पूरा नवद्वीप बाहर आके लोग संकीर्तन करते अपने अपने गृह के और फिर उसके बाद उसका आनंद लेते हुए श्रीमन महाप्रभु बोलते नवद्वीप की गलियों में भ्रमण भी करते जब इस प्रकार का संकीर्तन होता और सबके एक एक बार जैसे सब संकीर्तन कर रहे हैं तो सबकी गली में जाके गृह के आगे नृत्य करते हुए श्रीमन महाप्रभु जाते तो सब लोग बहुत आनंदित होते, मानो जैसे उनके कीर्तन का प्रसाद उन्हें प्राप्त हो रहा है कि वो कीर्तन कर रहे हैं और स्वयं भगवान उनकी गलियों में आते हुए नृत्य करते हुए निकल रहे हैं। तो इस प्रकार अब क्योंकि चांद काजी ने भी जैसे मैंने बताया था कि बंगाल में सरकार से एक आज्ञा लेके, एक पत्र लिख के, चिट्ठी लेके, सिग्नेचर के साथ एक ऑर्डर जारी कर दिया कि इनके संकीर्तन को कोई नहीं रोकेगा। तो जो द्वेषी जन संकीर्तन रुकवाना चाहते थे, बल्कि उन्हीं के कारण अब संकीर्तन नादिया के बाहर बंगाल में भी होने लगा, क्योंकि धीरे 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 प्रचार बढ़ा और सब लोगों को पता लगा कि ऐसा संकीर्तन करते हैं कि मुगल शासक जो थे, जो चांद काजी इत्यादि जो थे विधर्मी, उन्होंने भी आज्ञा दे दी है कि ये वाला संकीर्तन होगा और इसको कोई नहीं रोकेगा। तो जब ऐसा प्रचार हुआ तो बड़े मास स्केल पे नवद्वीप के बाहर भी प्रचार हुआ संकीर्तन का। आज दैवयोग से एकादशी है और आज जो चैतन्य भागवत में जिस घटना की हम लोग जिस लीला की चर्चा कर रहे हैं वो भी एकादशी वाले दिन ही हुई। एकादशी का हरिवासर दिन था। श्रीमन महाप्रभु ऐसे ही श्रीवास आंगन में जैसे रात को नृत्य करने के लिए, संकीर्तन के लिए जाया करते थे, वहाँ पे गए। बड़े आनंद के साथ संकीर्तन प्रारंभ होना था। उससे कुछ देर पहले जो मालिनी देवी थी, उन्होंने अद्वैत श्रीवास पंडित को बताया कि हमारे पुत्र का स्वास्थ्य ठीक नहीं लग रहा है, बहुत जोर का ज्वर आ गया है और बहुत समय से प्रयास कर रही हैं, क्योंकि पहले सब घर में ही प्रयास करते थे तो बड़ा प्रयास कर रहे हैं तो कोई ठीक नहीं हो पा रहा, आप कुछ करें। अद्वै जो श्रीवास पंडित थे उन्होंने बोला कि जो साथ में चिकित्सक हैं जो भी आसपास होंगे मैं उनको लेके आता हूँ और दिखवाते हैं। चिकित्सक को बुलाया, दिखवाया तो बोलते, जब चिकित्सक ने देखा उनकी श्वास आदि जिस प्रकार से चल रही थी और जो उनकी अवस्था थी, तो वो चिकित्सक ने बोला कि जहाँ तक मेरा ख्याल है आपका पुत्र शायद ये एक रात भी नहीं बिता पाएगा, इसका स्वास्थ्य बहुत ख़राब हो गया। श्रीवास पंडित का अपना पुत्र। तो श्रीवास पंडित जो हैं वो भी परेशान हुए। मालिनी देवी रोने लगी, जैसे माता का इकलौता बेटा था उनका, तो रोने लगे। आसपास की जितनी माताएं सब आई हुई थीं जो देख रही थी, क्योंकि स्वास्थ्य बहुत ख़राब था, सब रोने लगे कि इतनी हालत ख़राब हो गई। मालिनी देवी ने बोला हम और किसी बड़े चिकित्सक को दिखाएं, कहीं लेके जाएं। श्रीवास पंडित खुद भी काफ़ी नॉलेज रखते थे, तो उन्होंने भी कहते जब नब्ज इत्यादि देखी तो श्रीवास पंडित ने बोला कि अब आशा की कोई किरण नहीं है, अब लगता नहीं कि कोई भी बचा पाएगा। तो मालिनी देवी जोर जोर कर रोने लगी कि क्या करना चाहिए। उस समय वो जो पुत्र था उनका, वो वहीं आंगन में, श्रीवास आंगन में ही उनको लिटाया हुआ था चिकित्सा के लिए, वहीं पे दिखा रहे थे। तो श्रीवास पंडित ने बोला देखो देवी, ऐसा है, हमारा पुत्र था, हमें जो कुछ हम कर सकते थे सो हमने किया, करना चाहिए, पर जन्म और मृत्यु किसी के हाथ में नहीं है। कल हम लोग यही चर्चा कर रहे थे कि जन्म मृत्यु किसी के हाथ में नहीं है, उसका हम फेर बदल नहीं कर सकते। चिकित्सा अच्छी दे सकते थे, जो संस्कार दे सकते थे, ये सब माता पिता के हाथ में होता है, संस्कार इत्यादि देना। पर देखो ऐसा है कि अब मृत्यु को टालना तो हमारे हाथ में है नहीं, तो इसीलिए रोने का कोई लाभ होगा भी नहीं। आप श्रीमन महाप्रभु के संकीर्तन का समय हो रहा है, आप ऐसा करो इसको भीतर ले जाओ।
मालिनी देवी और फूट फूट के रोने लगी कि कैसे पत्थर दिल हैं कि यहाँ पुत्र की मृत्यु होने वाली है। तो बोलते श्रीवास पंडित जान गए कि भाई ये इस तरीके से आज तो ऐसे हैं कि आपको संकीर्तन की पड़ रही है, यहाँ पुत्र मर रहा है। तो बोलते श्रीवास पंडित ने उसी वक्त चिल्ला के बोला कि देखो देवी, या तो तुम इसे अंदर ले जाओ और उसके बाद रोना नहीं। अगर तुम्हारे रोने या चीखने की आवाज़ आई और किसी भी कारण अगर श्रीमन महाप्रभु का संकीर्तन तुमने रोका, ये कह के कि ये पुत्र की मृत्यु हो गई है कुछ भी इस कारण से, तो मैं तुम्हें बताए देता हूँ कि मैं भी गंगा में छलांग मार के अपने प्राण दे दूंगा और दो मौतें होंगी हमारे घर में, एक पुत्र की और एक मेरी। अब सब लोग ये बात जानते थे कि अगर श्रीवास पंडित ने ये बात बोली है तो ऐसी ही नहीं बोली, हम लोगों की तरह नहीं है कि गुस्से में कुछ भी बोल दिया और अगले दिन खुद ही भूल गए सुबह उठ के कि क्या बात बोली थी। अगर श्रीवास पंडित ने बोली है तो सच में ये गंगा में छलांग मार के अपने शरीर छोड़ देंगे। तो चुप करके बोलते मालिनी देवी जो है वो भीतर ले गई। अब जो श्रीवास पंडित थे वो क्योंकि भक्त हृदय है, जानते थे वो उनका माता का हृदय है, परेशान होंगी, अंदर गए और मालिनी देवी को समझाया कि देखो देवी, भगवान जब अवतरित होते हैं, स्वयं भगवान अवतरित होते हैं, भगवान राम रूप में अवतरित हुए, तो जो दशरथ जी थे उनके पिता, स्वयं भगवान के पिता जो कि अवतारी हैं, वो स्वयं भगवान के पिता भी पुत्र वियोग में मर गए। राम जी के वियोग में ही दशरथ जी ने शरीर छोड़ा। तो बोले ऐसा दुस्सहाय दुख, ऐसा दुख, ऐसा दुख, असहाय, जो बिल्कुल उनसे सहा ही नहीं गया, ऐसे दुख से उनकी मृत्यु हो गई। तो ये दुख जब परिकरों को भी मिला है, जब ऐसा दुख भगवान के पिता को मिला, भगवान के स्वयं के पिता, भगवान की माता देवकी को कितना दुख सहना पड़ा। भगवान की माता जो देवकी थी उनके पैदा हुए जा रहे हैं पुत्र और कंस मारे जा रहा है। कोई बाहर का मारे तो भी व्यक्ति बर्दाश्त कर ले, अपना भाई मारे जा रहा है। और बेरहमी से आप कल्पना नहीं कर सकते, एक साल के बच्चे को उठा के ऐसे पटक के मारा जाए। बोलते ऐसा दुख किसको? देवकी को, स्वयं भगवान की माँ को। और फिर जिन्होंने भगवान को पाला यशोदा माता ने, वो भी स्वयं भगवान की माँ। और वो कितने दुख, कितना दुख कि बोलते वृंदावन में नदी बह गई उनके अश्रुओं की, ऐसा दुख। तो मालिनी देवी को समझाया कि देखो ऐसा दुख तो परिकरों के जीवन में रहा है, आप और मैं तो किस खेत की मूली है, आप और मैं तो कर्मों और प्रारब्धों वश यहाँ पे आए हैं। हालांकि कर्मों और प्रारब्धों वश तो श्रीवास पंडित भी नहीं आए हैं, पर हम जैसे लोगों को पक्ष लेके एक मानवीय लीला में बता रहे हैं इस लीला से कि जो कर्मों से और प्रारब्धों से आया है वो इस दुख से कैसे निवृत्त होगा। जब परिकर भगवान के, भगवान के, अच्छा परिकर भी नहीं, स्वयं भगवान के अपने माता पिता, जब इससे निवृत्त नहीं हो सके तो आप और मैं कैसे निवृत्त होंगे? ये कर्मों का खेल है देवी, मृत्यु का समय निश्चित है। तो जो निश्चित चीज है उसके लिए जो आनंद हमें मिल रहा है, भगवान, ये वही भगवान स्वयं हमारे आंगन में आके संकीर्तन करें, ये वही राम भगवान, वही कृष्ण भगवान स्वयं हमारे आंगन में आके आज कीर्तन करें, तो वो कीर्तन हम रुकवा दें सिर्फ इसलिए कि जन्म मृत्यु का चक्कर जो चलना ही था वो चल रहा है, तो उसके लिए हम उनका संकीर्तन रुकवा दें, ये कोई ठीक बात है? ये ठीक बात नहीं है। इसलिए आप अपने मन में ये शोभ मत रखो और जैसे भी है होने दो और श्रीमन महाप्रभु का संकीर्तन चलने दो। अगर महाप्रभु की ये इच्छा है तो ऐसी ही सही। ये कह के वो अंदर उनको बंद करके बाहर आ गए। इतने में श्रीमन महाप्रभु आए, नित्यानंद प्रभु आए। ये एकादशी का हरिवासर दिवस था, तो और जोर का संकीर्तन प्रारंभ हुआ। अब जब संकीर्तन प्रारंभ हुआ तो वही आनंद के साथ आधा एक घंटा संकीर्तन हुआ और उतने में उनके पुत्र ने शरीर छोड़ दिया जो श्रीवास पंडित के थे अंदर। अब जैसे ही छोड़ा तो कितना भी हौसला रखे बैठी हो, माता की गोद में पिता का पुत्र का सिर हो और वो एकदम से शरीर छोड़ दे, माता जोर की चित्कार करके रो पड़ी। जैसे ही चित्कार हुई तो बोलते बाहर कुछ लोगों ने सुना, पर यहाँ तो बड़ा हल्ला गुल्ला संकीर्तन हो रहा था, आवाज नहीं आई। पर धीरे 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 जो भीतर के थे दरवाजा खोल के श्रीवास आंगन को माताएं देखने लगी कि श्रीवास आंगन ने बोला किवाड़ बंद करो, किवाड़ बंद करो। तो पता ही था ये होना है, अब इसके लिए क्या संकीर्तन वकार है, किवाड़ बंद करो। इतना सब इशारा करते करते बात समझ नहीं आई। बोलते श्रीवास पंडित भीतर गए। जब भीतर गए तो दो चार परिकर और संग श्रीवास पंडित के, श्रीवास पंडित संकीर्तन छोड़ के जा रहे हैं, क्या बात हो गई। भीतर गए तो देखा वो पुत्र की मृत्यु हो गई। धीरे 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 श्रीवास पंडित ने बोला कोई बोलेगा नहीं, आनंदमय संकीर्तन चल रहा है, प्रभु का संकीर्तन रुके ना, ये जो भी कुछ हो रहा है अब सुबह देखेंगे, वैसे भी संस्कार सुबह होता है तो अभी कोई बात नहीं, जो हो गया हो गया, वो तो होना ही था। तो ये कह के जैसे ही श्रीवास पंडित बाहर आए, बोलते धीरे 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 आंख के इशारे से सबसे सब एक दूसरे को बताने लगे। बोलते श्रीमन महाप्रभु ने रुक के पूछा कि लगता है कुछ अमंगल हुआ है। अब जानते तो प्रभु सब हैं ही, लीला करते हैं। बोलते लगता है कुछ अमंगल हुआ है श्रीवास, कुछ हुआ है क्या? बोलते प्रभु ऐसा है, इस जगत में जहां आप हो वहां अमंगल हो कैसे सकता है? क्या जन्म मृत्यु की किसी लीला को अमंगल बोला जाएगा? क्या ऐसा हो सकता है कि अमंगल इस, इस सृष्टि में जन्म मृत्यु का चक्कर रुक जाए? नहीं, वो तो चलेगा। हाँ तो चलेगा तो फिर मंगल क्या और अमंगल क्या? ना तो किसी का जन्म लेना मंगल बात है, ना किसी के मृत्यु कोई अमंगल बात है। ये तो चक्कर है, प्रभु चल रहा है, चलता रहेगा। महाप्रभु ने कहा श्रीवास बातें घुमाओ मत, बताओ हुआ क्या है, अब इस चक्कर में कौन चल रहा है, अभी किस चक्कर की तुम बात कर रहे हो? बोले प्रभु देखो ऐसा है, जिस दिन श्रीवास पंडित मानो समझाना चाहते हैं सबको कि जब आपका भजन भक्त प्रारंभ करता है तो वो भजन प्रारंभ करते समय भक्त कोई ऐसी गारंटी नहीं रखता है कि अब मैंने आपका भजन प्रारंभ किया है तो अब खांसी नहीं होनी चाहिए, अब जुकाम नहीं होना चाहिए, अरे भक्ति कर रहे हैं हमें थोड़ी कोरोना हो जाएगा, हमें नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं है, ये भक्ति का फल नहीं है। ऐसा मत समझो भजन शुरू कर दिया अब हमारा एक्सीडेंट नहीं हो सकता क्योंकि हम भजन कर रहे हैं। कुछ भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। ये तो देखो एक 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 घटना याद आई इससे मुझे। एक संत थे, वो संत नाव में जा रहे थे, तो और भी लोग थे साथ में, जैसे नाव पार कराने वाली होती है, नदी पार कराने वाली। तो वो संत को जब बीच में गए तो बोलते नदी में बड़ी तेज उफान आने लगा। तो जब नदी में उफान आने लगा तो जो नाविक था उसने बोला कि भैया जिस जिसको तैरना आता है अभी छलांग मार दो और तैर के किनारे पहुंचो, क्योंकि जितना मेरा अनुभव है अब ये नाव बचेगी नहीं, और मुझे भी तैरना आता है तो एक समय के बाद मैं भी कूद के पार जाने का प्रयास करूंगा, और आपको भी जिस जिसको तैरना आ रहा है कूद जाओ। अब जब आम जनता होती है तो उसमें किसका हौसला पड़ता है कूद के जाने का, खासकर जब बड़ी जोर की उफान आ रहा हो। हम लोगों ने, अपने लोगों ने देखा है गंगा में जब गए थे तो गंगा के बीच में तो ऐसे लगता है जैसे समुद्र है बिल्कुल, वो वो नदी ऐसे बीच में शांत नहीं होती। और फिर जब उफान आ जाए तो बड़ा जोर जोर का उफान आता है। जहां हम थे वहां हमारे सिर के ऊपर तक गंगा नदी का प्रवाह जा रहा था, इतनी तेज आ रहा था, सिर के ऊपर से निकल रहा था। ये नदी का प्रवाह है, तो ऐसे लगता है समुद्र से भी कहीं ऊंची लहरें आ रही हैं। तो इतनी जोर की उफान आया, उसने बोला भाई अब बचेंगे नहीं। तो बोलते जो वो संत थे उन्होंने अपना जो उनका क्या होता है ये, नहीं क्या बोलते हैं उसको, कुमंडलू, तो वो अपने कुमंडलू से उन्होंने नदी में से पानी भरा और नाव में डाला, नदी में से पानी भरा नाव में डाला, पांच छह लोटे नदी में से लेके नाव में डाल दिए। जब उसने बोला डूबने वाली है, नाविक ने सोचा ये संत है, क्या क्या बुद्धि है इसकी, मैं बोल रहा हूं कि नाव डूबने वाली है, और पानी, नाव डूबती तब है जब पानी अंदर भर जाए। बोलते पांच लोटे तो इसने अंदर डाल दिए, खैर अभी तो वो बचाने में लगा हुआ है नाव को। किसी तरीके से नाव बच गई, कोई कूदा भी नहीं था डर के मारे, और नाव बच गई। अब जब बच गई, जब संकट से बाहर आ गए, तो नाविक ने बोला कि बड़ी भगवान की कृपा है भाई बच गए, और अब आप सब लोग आराम से बैठो, कोई बात नहीं, अब हम किनारे पे पहुंच जाएंगे। बोलते जब ये बात सुनी तो जो संत थे उन्होंने लोटा भरा पानी बाहर, लोटा भरा पानी, नाव में से भर भर के पांच लोटे बाहर डाल दिए। नाविक ने कहा बड़ा अजीब आदमी है भाई ये। खैर वो जब किनारे पे गई तो जो वो सारे लोग थे वो निकल गए, जो संत थे वो भी उतर के जाने लगे। नाविक के मन में एक बार पूछूं तो सही भाई ये उल्टी बुद्धि है कौन? तो उन्होंने बुलाया, महाराज हाँ जी। क्या महाराज बड़ी जिज्ञासा है आपसे एक बात जानने की, शराब पुराब तो नहीं दोगे? उन्होंने कहा नहीं नहीं बोलो पूछो। बोले बात टेढ़ी पूछे। बोले हाँ पूछो जो पूछना है। बोले महाराज जब मैंने ये बोला कि ये नाव डूबने वाली है, कायदे से तब आपको नाव से कुमंडलू में पानी भर के बाहर डालना चाहिए था। जब मैंने बोला आप बच गई है तब चाहे किसी कारण से आपने अंदर करना है तो करो, आपने बाहर डाल के अंदर कर दे। मगर जब मैंने कहा डूबने वाली है तो आपने और पानी अंदर डाल दी। जब मैंने कहा नहीं बच गई है तो आपने तब पानी बाहर कर दी। ये क्या लीला है प्रभु, जरा समझाओ। तो वो संत बोले, कहते देखो ऐसा है, <clears throat> हमारी वही रजा है जो प्रभु की इच्छा है, हम प्रभु की इच्छा में जीने वाले जीव हैं। आपने बोला नाव डूबने वाली, जब आपने बोला नाव डूबने वाली है तो मैंने सोचा प्रभु की यही इच्छा होगी भाई आज नाव डुबानी होगी। तो मैंने कहा जब प्रभु ने नाव डुबानी है, जब नाव डूबनी है तो प्रभु की इच्छा में हमारी इच्छा होनी चाहिए। तो भैया मैं भी अपना थोड़ा कंट्रीब्यूशन कर दूं, पांच लोटे मैंने डाल दी, प्रभु आपने नाव डुबानी है ये लो पांच लोटे मेरी तरफ से, अगर आप कुछ करना चाहते हो तो मैं उसमें आपके साथ हूं। अब जब आपने कहा कि नाव नहीं डूबेगी, नाव बच जाएगी, तो ठीक है, मैंने कहा प्रभु मैं आपके साथ हूं, अगर आप बचाना चाहते हो तो मैंने पानी निकाल के सारी नाव को मैंने बाहर कर दिया, ठीक है फिर तब भी मैं आपके साथ हूं। तो बोले ये क्या? बोले जोई जोई प्यारो करे सो मोई भावे, हमारा एक ही, जोई जोई प्यारे करे सो मोई भावे। आप डुबाना चाहते हो तो लो प्रभु पांच लोटे मैं डाल देता हूं, डुबाओ। आप बचाना चाहते हो हम बाहर निकाल देते हो। इस प्रकार का भाव भक्तों का होता है। आप चाहते हो मैं मर जाऊं तो मर जाएंगे, आप चाहते हो मैं बच जाऊं तो पूरी कोशिश करेंगे बचाने की, इस प्रकार से। तो मगर साधारण आपको और मेरे को ये प्रैक्टिस फॉलो नहीं करनी चाहिए। ऐसे नो आप किसी को बीमार देखो तो गला घोटा हो गई, भगवान चाहते हैं कि मर जाए मैं मार देता हूँ इसको।
मैं भी यही सोच रहा था।
<laughs> तो आप जब तक इस स्थिति में ना पहुंच जाए कि भगवान की इच्छा समझ में आए, तो एकदम उसी में नहीं, एकदम एकदम मारने मराने पे नहीं, पर जहां जहां हम देखें जो भगवान की इच्छा है फिर वैसे ही प्रारंभ करें करना।
स्टंट्स नहीं दिखाऊंगा।
तो जोई जोई प्यारो करे सो मोई भावे, बड़ा सुंदर भाव लगा नाविक को। बोले महाराज आनंद आ गया आपकी लीला देख के, आप जैसे संत थे तो ही महाराज आज ये नाव बच गई, नहीं तो नाव डूब जाती आज। ये जो मेरा अनुभव था ये नाव बच नहीं सकती थी आज। आपने जो पांच लोटे भीतर डाले असल में उसने नाव बचा ली, भी बाहर से दिख रहा है कि वो नाव डूब रही है। बोले नहीं ये मेरा कार्य नहीं है बचाना और वो करना, ना मेरी वजह से बची है, ठाकुर की लीला है। हम तो तैयार थे, ठाकुर डुबानी है डुबाओ, पांच लोटे हम भी डाल देंगे, डुबा दो, बच के किस लिए भागेंगे। तो ऐसी भक्तों की भगवान के साथ प्रीति होती है। तो श्रीवास पंडित ने बोला कि प्रभु, जब हम आए थे भजन में तो कोई ये थोड़े ना लेके आए थे, स्वास्थ्य के लिए थोड़े आपका भजन किया था। प्रभु ने बोला, बात तो बताओ, हुई क्या है? बोले, प्रभु, इस शरीर का एक पुत्र था, आज उसकी लीला समाप्त हो गई। जैसे ही बोलते श्रीमन महाप्रभु ने सुना, श्रीमन महाप्रभु के आँखों से अश्रु निकलने लगे। श्रीवास, तुम्हारा पुत्र मर गया। कोई बात नहीं प्रभु, ये तो चक्र है, जो आया है उसको जाना ही है। क्या सच बोल रहे हो, तुम्हारा पुत्र मर गया? प्रभु रोने लग गए। भीतर से मालिनी देवी को माता कह के संबोधन करके बुलाया, बाहर लेके आओ, क्या हो गया? वो देखा तो पुत्र रो रहा और पुत्र मरा पड़ा और श्रीमन महाप्रभु रो रहे, रुदन कर रहे, ये क्या हो गया? श्रीमन महाप्रभु ने बोला, मैं कैसे जाऊँगा आप जैसे भक्तों को छोड़ के, कैसे जाऊँगा? आप जैसे भक्तों ने श्रीवास पंडित मुझे खरीद लिया है, कैसा आचरण है, कैसा अद्भुत आचरण है आपका, अपना पुत्र भीतर मर गया और आप जन्म मृत्यु का चक्कर मुझे समझा रहे हो। आप आनंद से संकीर्तन कर रहे हो और आप रोक रहे हो कि संकीर्तन रुकना नहीं चाहिए, अंदर उन्हें रोक रहे हो, बताओ ना किसी को। ऐसे भक्तों को मैं छोड़ के जाऊँगा कैसे? आज पहली बार श्रीमन महाप्रभु ने संकेत दिया कि वो संन्यास लेने का सोच रहे हैं, नहीं तो ये बात कैसे बोलते, आप लोगों को छोड़ के कैसे जाऊँगा? बोलते सब लोग रुदन करने लगे, ये आज प्रभु ने ये क्यों बोला कि आप लोगों को छोड़ के कैसे जाऊँगा? छोड़ने की बात आई कैसे इनके मन में? श्रीवास पंडित ने उनका जो पुत्र था उसे बोला, पुत्र खड़े हो, जरा खड़े हो भैया, भैया खड़े हो, जरा बताओ कहाँ पे हो तुम? बोलते वो जो उनका पुत्र था वो खड़ा हुआ। कहाँ गए थे? बोले प्रभु आप तो जानते हो कि हर व्यक्ति का एक समय होता है और मेरा इस परिवार में इतना ही समय था। और ये श्रीवास जो हैं बड़े अच्छे भक्त हैं, इस जन्म में मेरे पिता बने थे, बड़ी अच्छी माता बनी थी मेरी मालिनी जी, और इन दोनों के प्रताप से आपका मुझे आशीर्वाद मिला, आपका स्नेह मिला, आपका संग मिला, और आज आप ही की कृपा से आपका भार संकीर्तन चल रहा था, भीतर मेरे प्राण छूट रहे थे, कौन लेने आएगा प्रभु? आप ही के पार्षद आए और आप ही के लोक को जा रहा था। प्रभु ने कहा अभी कुछ टाइम यहीं रुक जाओ। नहीं प्रभु, अब आपकी ऊपर दूसरी लीला में प्रवेश करूँगा, इस लीला का तो आनंद ले लिया। प्रभु ने श्रीमन महाप्रभु और मालिनी देवी को पूछा, बताओ रोकना है या जाए? आनंद से विहल हो गए तो अब तो पिता कह के बुला नहीं रहा था, बोल रहा था, पुत्र भी बोल रहा था, ये श्रीवास और ये मालिनी, ये मेरे माता पिता बने थे, बड़ा इन्होंने कृपा करी, आपका संग मिला और आज आपकी कृपा से आप ही के लोक को जा रहा हूँ। जब सुना कि हमारा पुत्र लोक को, अरे हम जहाँ जीवन खत्म करके जहाँ जाना चाहते हैं, अरे जिनके साथ हम रहना चाहते हैं, शाश्वत जीवन इन्हें प्राप्त हो रहा है।
परिकर स्वरूप प्राप्त हो रहा है, भगवान भगवान के लोक को जा रहे हो। तो उसने बोला हाँ श्रीवास पंडित, भगवान के लोक को जा रहा हूँ। पुत्र बोला हाँ श्रीवास पंडित, उसी लोक को जा रहा हूँ। यहाँ तो पिता पुत्र की सब नाटक होता है। इस बारी इस नाटक में आप मेरे पिता थे और मैं आपका पुत्र था और अब मैं वहाँ को जा रहा हूँ। अब जब बात ही इस लेवल पे हो रही है तो बात तो रही नहीं वो पितृ और पिता पिता वाली। श्रीवास पंडित को बोला महाप्रभु ने, अब क्या करना है? बड़े हर्ष के साथ मालिनी देवी जो अभी बड़ा रो रही थी, अब दुख के नहीं, अब सुख के आँसू, खुशी के आँसू निकले, ले जाइए ले जाइए जाइए, परम गति को प्राप्त हो रहा है, और क्या चाहिए? उसने श्रीमन महाप्रभु को बोला, महाप्रभु आज्ञा है, आज्ञा है, जाओ। गए, बोलते वैसे ही वो लेट गया और उसके प्राण निकल गए। और अब फिर श्रीवा श्रीवा श्रीवास पंडित जो है वो जोर का संकीर्तन करते हुए नृत्य करने लगे। मालिनी देवी को श्रीमन महाप्रभु ने कहा, आपका एक पुत्र गया है, आपको दो पुत्र प्राप्त हुए, आज से मैं और ये नित्यानंद आपके पुत्र हैं, हम दोनों भी आपके पुत्र समान हैं, बिल्कुल ऐसा ही बच्चा हमें अपना समझना जैसे ये थे। मालिनी देवी बोलते आनंद से सुख से रोने लगी और अगले दिन सुबह श्रीमन महाप्रभु अपनी गोद में लेके गए और फिर उनका जैसा संस्कार होना चाहिए था वैसा संस्कार हुआ। ये ये देखो, ये हम जब सुनते हैं तो ऐसा लगता है ये तो परिकरों की बात है, ये तो नवद्वीप की बात है, ऐसा हम शायद बर्दाश्त ना कर पाएं, हमारे जीवन में ऐसा हो, ऐसा तो कोई देख नहीं सकते, ऐसा कोई उदाहरण यहाँ हो, ये तो उस टाइम की बात है, महाप्रभु समक्ष थे तो ये हो गया, पर ऐसा नहीं है। ऐसे कई उदाहरण आज भी हैं जो इस प्रकार की भक्ति भाव रखते हैं, जिन्हें इस बात से फर्क नहीं पड़ता। ये बात हमें सूनर और लेटर सबको समझनी होगी कि ये जो जीवन का चक्र है इसमें सब अलग होंगे ही होंगे, निश्चित है, निश्चित है ना, अलग होना ही है ना। जन्म साथ हुआ है ना मृत्यु साथ होगी। मृत्यु एक ना एक दिन किसी ना किसी की पहले किसी की बाद में तो होएगी होएगी, सब अलग होंगे ही होंगे, होना ही होना है। एक ब्रज में परिवार है जो पति पत्नी और उनके दो बच्चे, दो छोटे बच्चे हैं, छोटे बच्चे मतलब आठ दस साल के हैं। पति जो है बोलते रोज परिक्रमा करते ब्रज की और वृंदावन की, और रोज सेवा में, मतलब पूरा परिवार सेवा में लगा रहता और परिक्रमा भी करते, और बड़े संत सेवी थे जो पति थे। अभी पिछले पिछले से पिछले साल शायद गर्मियों में बोलते बर्फ लेने गए थे संतों के लिए। वो क्या करते, जब गर्मियाँ होती ना तो एक अच्छा बड़ा पेय कुछ भी, कुछ शरबत टाइप कुछ संतों के लिए बनाते, तो उसमें बर्फ इत्यादि डाल देते, खुद तो परिक्रमा सुबह कराते और फिर जो जो परिक्रमा कर रहे होते उनको पिलाते, ये सेवा करते कि जो जो परिक्रमा करेंगे उनको पिलाएंगे।
तो बोलते बर्फ़ लेने कहीं गए थे, कुछ दो तीन फ्लोर ऊपर कहीं था कोई गोडाउन इत्यादि, वहाँ गए थे। वहाँ से पता नहीं कैसे भारी बर्फ़ लाते लाते पाँव फिसला और वहीं पे लीला समाप्त हो गई, शरीर छूट गया। तो शाम को संध्या का समय लेके आए सब उनको कि भाई ऐसे ऐसे इनका ये छूट गया। बोलते संध्या के समय उन्होंने उनका संस्कार किया। अब जवान मृत्यु है और इतने अच्छे भक्त और संत सेवी और अचानक अकस्मात पता लगा कि शरीर छोड़ गया। बोलते पत्नी ने शाम को संस्कार किया और सबसे हैरानी की बात यह है कि रोज सुबह वो एक संत की कथा सुनने जाते थे महात्मा की। अगले दिन सुबह पत्नी और दोनों बच्चे वैसे ही महात्मा के वहां कथा सुनने के लिए बैठे हुए हैं। शाम को संस्कार हुआ है, सुबह कथा में वैसे ही सब अपनी अर्चना इत्यादि करके वैसे ही बैठे हुए हैं। और जो पूरे दिन का रूटीन है बिल्कुल वैसे ही अगला दिन, और फिर अगले दिन वैसे ही, और फिर अगले दिन वैसे ही। हफ्ते बाद महात्मा को किसी ने बताया, महाराज इनकी ऐसे ऐसे हो गया था। बोले ये तो रोज आ रहे हैं। बोले हाँ महाराज वो थर्सडे को हो गया था तो जब आए थे। कोई शिकवा नहीं, कोई शिकायत नहीं, कोई शिकंज नहीं, कुछ नहीं, कुछ पता ही नहीं है। वो जो चल रहा है बस चल रहा है, सब वैसे ही चल रहा है। बस अगले दिन संस्कार करके सुबह वहां पे। अब ऐसा परिवार है। एक भक्तों की कथा सुनते हैं, मैंने पहले आपको उसका एक आखिरी का सिर्फ एक पाठ सुनाया हुआ है। तो एक भानु राय जी थे और भानु राय जी की पत्नी थी कुसुमी। तो बड़े संत सेवी थे, वेस्ट बंगाल में रहते थे। तो बहुत संत सेवी, बड़े अच्छे वैष्णव, वरना बंगाल में जैसे शाक्त लोग ज़्यादा हैं जो शक्ति को मानते हैं, तो वो लोग परम वैष्णव। और उनके घर में गोपाल जी थे। इष्ट जो है, जैसे गृहस्थ लोग ज़्यादातर लोग गोपाल जी रखते हैं, क्योंकि गोपाल जी का कोई अपराध नहीं होता, गोपाल जी की सेवा में सेवा अपराध नहीं होता, तो इसीलिए ज़्यादातर गृहस्थ लोग दिल्ली बॉम्बे सब इधर जगह पे आपने देखा होगा लड्डू गोपाल जी सब रखते हैं, क्योंकि गोपाल जी है ना छोटे से हैं तो वो अपराध नहीं होता है, जैसे भी लोग सेवा कर ले। तो गोपाल जी बोलते उनके घर में थे और एकदम पक्के परम वैष्णव और बहुत धन मानी व्यक्ति थे। महाजनी का काम था, जैसे महाजनी होता है ना, आपको कोई पैसा चाहिए तो अपनी एक चीज़ गिरवी रख दी, पैसा दे दिया, और फिर जब ब्याज लेके आए तो वो अपनी वस्तु ले गए और पैसा और ब्याज साथ में दे गए। तो ऐसा महाजनी का बड़ा धन समृद्ध सब कुछ उनके पास था, भानु राय जी के पास। तो उनकी देव से तीन संतानें हुई। पहली माधवी नाम की लड़की थी और बीच में प्रताप राय नाम का लड़का और फिर लक्ष्मी नाम की लड़की। तो तीन बच्चे और पत्नी भी बड़ी अच्छी, खुद भी बड़ा अच्छा, व्यापार भी बड़ा अच्छा, सब कुछ, और बहुत संत सेवी और बहुत भगवान को मानने वाले। एक दिन बोलते भानु राय जी ने सोचा कुसुमी को कि भाई हमें अपने पुत्र को अब एक अच्छा वैष्णव बनाना चाहिए।
ऐसे संस्कार देने चाहिए कि वो एक अच्छा वैष्णव बने। और ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि माता पिता के हाथ में ही है पुत्र को कैसा बनाए। अब आप उसी के सामने व्यभिचार करोगे, आप उसी के सामने मदिरा पी रहे हो, सिगरेट पी रहे हो, और आप एक्सपेक्ट करो कि नहीं हमारा बच्चा ऐसा ना बने, तो संभव नहीं है। और अगर आप वही माला करते हो और सब करते हो, वही बच्चा देखता है तो वो स्वाभाविकता माला शुरू कर देगा, सब कुछ करेगा। तो उन्होंने सोचा कि भाई इसको तो बहुत अच्छा वैष्णव बनाना चाहिए। तो बोलते तब से ही प्रताप राय जी की ट्रेनिंग शुरू करी। उनको पहले सिखाया कि भाई जब घर में वैष्णव आए, संत आए, प्रणाम जरूर करना, जरूर प्रणाम करना, माथा रख के उनके चरणों में प्रणाम करना, इस प्रकार से प्रणाम करना है। आजकल नहीं, आजकल तो हम बस ऐसे हाथ कर देते हैं। पहले तो काल था कि चरण को स्पर्श किया जाता था, फिर उसके बाद ऐसा समय आया कि घुटुओं को, घुटनों को स्पर्श करने लगे। अब महाराज अब तो पीछे से देखा जाता है, अब तो ऐसे ही जहां है वहीं से ऐसे जुड़ जाते हैं, बस ऐसे। और अपने वैष्णव जन भी वांछा कल्प तरु नहीं करते, बड़े दुख की बात है। मैं कई भक्तों का तो देखा है कि ठाकुर जी का मंदिर भी सजा हो, व्यास गादी भी हो, तब भी कहीं पे भी जाके वो आके बैठ जाते हैं और टांग खोल के बैठते हैं और कैसे भी बैठते हैं, तो प्रणाम भी नहीं करते। तो बड़ी गलत बात है। नहीं तो इतना सदाचार तो हमें भी पक्के से सिखाया गया था कि जब भी कहीं ऐसे कथा में जाएं तो ज़रूर प्रणाम करें। तो किसको भगवान को प्रणाम करें, उस व्यास गादी को प्रणाम करें। और कुछ नहीं है, आपस में वैष्णव मिले तो एक दूसरे को प्रणाम करें। जब शुरू शुरू में प्रारंभिक अवस्था में हम भी भजन में घुसे थे तो ये चीज़ें बड़ी पक्की थी कि कुछ भी करो, कहीं भी मिलो, कहीं भी मिलो, हम सड़क पे भी मिलते थे तो प्रणाम करते थे, प्रणाम जरूर करना है जो कहे। और अब ऐसा समय आ गया कि कथा में भी आके लोग भगवान को भी प्रणाम नहीं करते, जो ऑल्टर लगा हुआ है वहां भी प्रणाम नहीं करते। इतना ये अपनापन नहीं है आपका भगवान से, ये अपनापन नहीं कहलाता, ये सेवा अपराध कहलाते हैं। और ये इतने छोटे भी नहीं होते कि आपके जीवन में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, भजन कम होता है इससे। और मैं तो कहता हूँ इस भय से नहीं कि मेरा भजन कम होगा, प्रेम से करना चाहिए, इस बात को समझना चाहिए। जहाँ वैष्णव मिले ये रीति शुरू करो, ये हमारे हमारे सबके बीच में भी खत्म हो गई। जहाँ वैष्णव मिले प्रणाम करना चाहिए। जब प्रणाम करेंगे ना तो बुद्धि में भी रहेगा कि वैष्णव है, वैष्णव है। नहीं तो अब प्रणाम भी नहीं करते और समझते भी नहीं कि वैष्णव है। तो खैर उन्होंने अपने बच्चे को बोला, प्रताप राय को ये सब सिखाया, इस तरीके से प्रणाम करना चाहिए, व्रत इत्यादि बच्चों को जरूर कराने चाहिए, कम से कम और कुछ नहीं तो ये समझ तो आए कि भूखे भी रहना चाहिए, रह सकते हैं अगर भूखे रहना पड़े तो। तो एक दिन व्रत में ही ये कार्य हो जाता है। नहीं तो बोलते वो प्रताप राय जी को तो ऐसे रखते थे कि भाई एक दिन खाना नहीं, एक दिन सिर्फ पानी पे रहो।
ताकि रह सको। सर्दी में भी थोड़ा बाहर आके बैठो, जरा थोड़ी सर्दी बर्दाश्त करना सीखो। गर्मी में भी बिना पंखे के बैठो, थोड़ी गर्मी बर्दाश्त करना सीखो। इस प्रकार से पक्की ट्रेनिंग दी प्रताप राय जी को। और वैसे ही निकले संत सेवी और परम वैष्णव निकले प्रताप राय। छोटी छोटी आयु में तब शादी हो जाया करती थी, तेरह चौदह साल में, पंद्रह साल में सबकी शादी हो गई। प्रताप राय जी की भी शादी हो गई। बड़े अच्छे से, बड़े शिष्टाचार से वैसे ही अपना जीवन व्यतीत करने लगे। और एक दिन भानु जो राय जी थे उनका समय हुआ, वो निकल गए। भानु राय जी शरीर छोड़ दिया उन्होंने। कुछ समय के बाद ही उनकी जो माता थी कुसुमी, उन्होंने भी शरीर छोड़ दिया। माता के साथ बड़ा उनका प्रेम था, हालांकि भानु राय जी से भी बहुत प्रेम था, बहुत उसमें भी हुए, लेकिन अपनी पत्नी को ही समझाया कि रोना नहीं है, जो मेरे माता पिता थे उन्होंने जिस प्रकार के मुझे संस्कार दिए हैं, ऐसा संभव नहीं है कि वो भगवान के पास ना जाए। भगवान से निकट का संबंध था, तभी बचपन से मुझे भी ऐसा बनाया। तो ऐसे संतों के लिए रोया नहीं जाता, रो के बेइज्जती करने वाली बात है ऐसे संतों की। इसीलिए हम देखते हैं कि संत महात्माओं में तो कीर्तन संकीर्तन करते हुए जोर जोर का लेके जाते हैं उनके पार्थिव शरीर को भी। तो इसीलिए हर्ष से लेके जाते हैं कि हम दुखी क्यों हों, हम रो क्यों, क्योंकि उनका सोचो वो आज भगवत धाम में प्रवेश कर गए, तो आज नित्य गोलोक में संकीर्तन के साथ पार्टी हो रही होगी, उत्सव हो रहा होगा कि नई मंजरी आई है। तो जब वहां उत्सव हो रहा है तो जहां ऊपर उत्सव हो रहा है तो नीचे क्या उनके भक्तजन उत्सव नहीं करेंगे, वो रोएंगे। उत्सव की बात है। तो इसीलिए भक्तों का तिरोभाव दिवस बड़े आनंद से मनाया जाता है। तो इसी प्रकार उन्होंने अपनी पत्नी को समझाया कि रोना नहीं, ठीक है, जो हो रहा है अच्छा ही है, वो नित्य गोलोक को गए हैं, बड़े आनंद का विषय है। और अच्छे से फिर सब संकीर्तन इत्यादि करके करके सब उन्होंने संस्कार इत्यादि किए। उनका अपना फिर एक, उनका भी प्रताप राय जी का भी एक पुत्र हुआ, और बोलते प्रताप राय जी ने अपने पुत्र को भी वही संस्कार देने का प्रयास किया, और अपनी उनकी महाजनी भी चलती रहती बड़े अच्छे से अपनी, कहते ये बात मैंने अब आपको बताई हुई है थोड़ी आगे से कि जब उनका महाजनी का काम ऐसा था, बोलते एक जगह बैठे रहते और माला करते रहते, और जब कोई आता कि महाराज ये हम जेवर लाए हैं, हमें दस हजार चाहिए, कुछ करना है, तो वो बोलते वहाँ रख जाओ। एक संदूक था, अब याद आया, तो वो बोलते उस संदूक में रख जाओ, वो उस संदूक में रख जाते और दस हजार बोलते यहाँ से ले जाओ, दस हजार ले गए। जब अगले दिन आए यहाँ एक हफ्ते बाद या एक महीने बाद जब भी आए ब्याज लेके कि भैया ये दस हजार के ग्यारह हजार रुपये, हजार रुपया ब्याज, दस हजार आपके, बोलते ग्यारह हजार रुपये इधर रखो और अपना जो थैला था उठाओ और जाओ। तो बोलते धीरे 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 उनकी बड़ी ख्याति होने लगेगी भाई प्रताप राय जी तो बड़े बड़े ईमानदार और बहुत हमसे ही रखवाते हैं, हमसे ही उठवा लेते हैं। तो लोगों का उन पे भी बड़ा ट्रस्ट बनने लगा कि बड़े ईमानदार और बड़े भक्त हैं वो तो। तो धीरे धीरे बोलते व्यापार और बढ़ने लगा, लोग और कहीं ना जाके उन्हीं से लेने लगे। तो एक दिन बोलते उनके पुत्र का स्वास्थ्य बहुत बिगड़ा, प्रताप राय जी का, इसीलिए आपको ये बता रहा हूँ। तो बिगड़ते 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 हालत ज़्यादा खराब हो गई। उनकी पत्नी रोने लगी कि अब तो लगता है शायद बचेंगे नहीं। प्रताप राय जी ने बोला चिकित्सा कराते सब कराते देखते, करते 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 उनके पुत्र की मृत्यु हो गई। अब जब पुत्र की मृत्यु हो गई तो आठ साल का पुत्र था, आठ साल के बच्चे की मृत्यु हो गई। उनकी जो पत्नी थी वो बहुत रोने लगे। अब बोले कोई बात नहीं, देखो क्या कर सकते हैं, तो बहुत दुख का विषय है, लेकिन शायद यही होना ही हो, शायद क्या होना ही होगा। अब जिसका जो मृत्यु का समय है ये आना ही होगा, आप कोई बात नहीं, आप रो मत। भगवान ने शायद हम पे कृपा ही करी है, क्योंकि आप मैं हम सब बहुत आसक्त हो रहे थे अपने बालक से, तो हो सकता है उसकी आसक्ति हमारी भगवान में आसक्ति कम कर रही थी और वो भगवान को ठीक ना लग रहा हो, क्योंकि हमारे लिए ये ठीक नहीं है। अगर हम किसी भी मनुष्य में उसको अपना पुत्र समझ के, पुत्री समझ के, संबंधी समझ के अपना प्रेम वहाँ डाल देंगे और भगवान में नहीं डालेंगे तो ये जीवन निरर्थक हो जाएगा। क्या लाभ फिर इस जीवन का, क्या फायदा हुआ? भगवान से संबंध कम हो रहा और यहाँ डाल, तो भगवान ने कृपा ही करी है। अब आपका और मेरा है कौन? केवल भगवान है बस, क्योंकि माधवी और लक्ष्मी की भी शादी हो गई थी। तो बोलते अब आपका और मेरा केवल भगवान ही है, अब अच्छे से और अच्छे से भगवान का भजन करेंगे। और भगवान के विग्रह तो उनके घर थे ही गोपाल जी, बोले गोपाल जी को ही अब अपना पुत्र मान के और अच्छे से पोशाक आदि पहनाना ये सब करना उनकी पत्नी करने लगी प्रताप राय की। तो और अच्छे से, मतलब जिससे भजन लोगों का रुक जाता है उसके बाद भजन और तेज हो गया। और ये बात हम लोगों को भी अपने जीवन में समझनी चाहिए, नहीं तो ऐसा ही होता है। लोग तो बहुत बोलेंगे कि आपकी जरा सी हड्डी टूट गई तो लोग बोले बड़ा भजन करता था, देख लिया क्या हाल हुआ है, इतनी माला करने का भी क्या लाभ हुआ, ऐसे तो हड्डी टूटी पड़ी है तुम्हारी। तो इस प्रकार से लोग बोलेंगे, लेकिन समझना है इसके लिए भजन थोड़े ना किया था, इसके लिए थोड़े ना आए थे। हम आए किस लिए? हम आए हैं दैव, उससे प्रारब्ध से, कर्मों से। कोई हमारा भाई बन गया, कोई हमारी पत्नी बन गई, कर्मोंवश कोई हमारा पुत्र बन गया। जैसे वो जब वापस प्राण डाले तो कैसे बोला, हाँ कौन, श्रीवास पंडित, हाँ ये मेरा पिता था। जब अभिमन्यु बन मर गया था तो अर्जुन को भी भगवान स्वर्ग ले गए थे अभिमन्यु से मिलाने कि चलो ले आए। वहां गए, अभिमन्यु ने बोला हाँ अर्जुन क्या हुआ, थोड़ा सा समय नहीं व्यतीत हुआ, इतने में ही बस पुत्र वियोग में आ गए। ये अभिमन्यु बोल रहा है जो पिताजी पिताजी करके, अब पिताजी थोड़ी रहे, पिताजी का तो रोल चल रहा था, अब तो रोल के बाहर आ गए।
अर्जुन ने कहा, महाराज समझ गया, चलो। <laughs> अब कोई पुत्र वो नहीं रहा, मैं समझ गया, पुत्र था कहाँ, वो तो पुत्र की लीला चल रही थी। तो प्रताप राय का और अच्छे से भजन शुरू हुआ। अब चिढ़ने वाले लोग बड़े होते हैं, तो लोग चिढ़ने लगे कि ये प्रताप राय जी का बड़ा ऐसा चल रहा है वैसा, इनका तो व्यापार बढ़ता जा रहा है, इतना ईमानदारी का ज़्यादा ढोंग करता है, ये करता है, वो करता है। उन्होंने अपने चार बंदे तैयार किए, उन्होंने कहा आप जाओ, वो चेक तो करता नहीं है, आप जेवर की जगह कंकड़ पत्थर डाल दो और दस दस हज़ार रुपये ले आओ। एक नहीं, ऐसे चार बंदे भेज दिए, वो एक एक दिन करके गए। प्रताप राय जी ऐसे ही बोलते, जाओ वहाँ जाके रख दो, दस हज़ार रुपये ले लो, जाओ उधर रख दो, लेके चले गए। एक एक महीने बाद वो सबको भेजा, हाँ भाई जाओ अपना लेके आओ। अब जब वो लेने गए, उन्होंने कहा ग्यारह हज़ार रुपये दो, वो उधर रख दो। ग्यारह हज़ार रुपये लिए, जब वो उठाए उन्होंने खोल के, वहीं क्या ये ये तो पत्थर दे रहा है, ये तो चोरी कर रहा है हमारे साथ। जब मोहल्ले में बात फैली, लोगों ने कहा भाई ऐसा आज तक कभी किसी के साथ हुआ नहीं। इतने में दूसरा आ गया, वो तो सब खरीदे हुए थे ही उनके, इतने में तीसरा आ गया, उतने में चौथा। उस समय भी बोलते काजी हुआ करते थे वो सब, उसी ने भेजा था। अब वो उस वही फैसला करने वाला है, क्योंकि राज्य का वही राजा होता है। उसने कहा भाई ऐसा है प्रताप राय जी, ये तो आप गड़बड़ कर रहे हो, आप बेईमानी कर रहे हो, और अब आपको पकड़ के जेल में डाला जाएगा। जैसे ही बोला जेल में, उन्होंने अपनी पत्नी के कान में बोला गोपाल जी को लेकर निकलो, गोपाल जी के जेवर इत्यादि सब लेके निकलो, भाई ये तो हमें जेल ले जाएगा, गोपाल जी को कौन ध्यान रखेगा। उन्होंने बोलते कोतवाल ने सबने पकड़ के प्रताप राय जी को पकड़ लिया। देखा बीवी पीछे भाग रही है, बोलते बीवी क्या लेके भाग रही है, वो भेजे पुलिस वाले बीवी के लिए। अब वो तो ठाकुर जी के जेवर ठाकुर जी के लिए लेके भाग रही थी, उन्हें लगा ये धन संपत्ति लेके भाग रही है। बोले ठाकुर जी को भी लिया, जेवर को भी लिया और पत्नी को भी अंदर कर दिया, दोनों को जेल में डाला। सारी संपत्ति बोलते हैं उनकी जब्त कर दी, उनका घर वर सब सील कर दिया, काम बंद कर दिया सब, क्योंकि वो तो साथ मिला हुआ था, सारा कुछ खत्म। अब जो प्रताप राय जी थे बोलते वो जेल में बोलने लगे कि अपनी पत्नी को, हमारा तो कोई बात नहीं, भगवान ने बड़ी कृपा करी हमारे पे, अब ये जो व्यापार था ये भी हमारी बुद्धि भगवान से अलग करवा रहा था। भाई जब पुत्र का मोह नहीं किया तो हमें समझना चाहिए था, जब पुत्र नहीं रहा तो इतना व्यापार किसके लिए कर रहे हैं, छोड़ के आराम से भजन करते, पर ये हमारी बुद्धि में आई नहीं। अब भगवान ने बड़ी कृपा करी, अपने को जेल में डाल दिया। अब यहाँ कोई काम ही नहीं है, देखो खाना तो मिलेगा, खाना तो मिलेगा ही मिलेगा, अपना खाना खाओ और भजन करो, यहाँ तो और कुछ करना ही नहीं, तो अपना बहुत बढ़िया हो गया अब तो। पर एक जो उनकी पत्नी थी उन्होंने बोला महाराज आप अपना अपना सोच रहे हो कि हमारा भला हो गया, हमारा भला, गोपाल जी का क्या? ओहो हाँ, प्रताप राय जी ने कहा गोपाल जी का क्या हुआ? बोले वो तो रह गए ना, वो कहाँ है? अब वो उनके लिए तो ठाकुर जी ठाकुर जी थोड़ी है, उनके लिए तो सामान है। उन्होंने तो ला के सामान के साथ सब फेंक दिया ऐसे ही कि भैया जेवर वेवर सब जहाँ जपत करा सारा सामान वहीं रख दिया। तो अब प्रताप राय जी तो रुदन करने लगे, हाँ तुम्हें तो मैंने भेजा था, वो कहाँ गए? बोले वो तो उन्होंने जब्त कर लिए, वो तो सारा उसी समय हाथ से छीन के। ओहो कहाँ रखा होगा वो, कहाँ भूखे रहे होंगे, कहाँ पे भूखे बैठे होंगे बेचारे, किस तरीके से पटक, जैसे अपने बच्चे के साथ होता है ऐसे ही, पता नहीं कहाँ फेंक दिया होगा, पता नहीं क्या कर रहे होंगे, ये कर रहे होंगे, वो करेंगे। इस प्रकार बोलते करते करते एक आंसू प्रताप राय जी का निकला और बोलते सामने समक्ष वहीं भगवान प्रकट हो गए। भगवान प्रकट हो गए। भगवान ने कहा प्रताप जी क्या हो गया? बोले अरे प्रभु आपके खाने का कैसे होगा, मैं अपनी सोचने लगा था, ये तो इसने बता दिया, आपका क्या होगा, आप कैसे खाओगे, आप कैसे करोगे? बोले मेरी चिंता करोगे तो फिर यहां रह नहीं सकते, चलो मेरे साथ। कहाँ चलें प्रभु जी? बोलते अभी ऐसा कुछ करूंगा, आप देखना कल तक सब ठीक हो जाएगा। कल ना जाने क्या हुआ, कौन सी ऊपर से ऑर्डर आ गए, सब हुआ, वो चारों के चारों जितने थे उनके खिलाफ सारे लोग लेके आ गए, भैया इसने तो झूठ बोला था, ये तो पत्थर ही रख के गया था, ये तो ये था, ये तो वो था। उन चारों की भी कौन सी मती भराई, वो उन्होंने सब आके सच सच बोल दी कि भैया हम तो पत्थर ही लेके गए थे, ये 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 वो सब का सब वापस पहुंच गया। सारा कुछ जो खत्म हुआ था सारा वहीं पे पहुंचा दिया और ठाकुर जी आके वहीं सिंहासन में बैठ गए। हाँ जी अब करो सेवा। और जैसे ही बोलते सब आके बैठे, अगले दिन जो लक्ष्मी उनकी बहन थी, उनका जो पति था वो अब सीरियस हो गया। अब जो ये प्रताप राय जी थे उनके पास लक्ष्मी आई, उन्होंने प्रताप राय जी को बोला भैया आपकी लीला मैं जानती हूँ, किस प्रकार भगवान आपको मिले, आपको निकाल के बाहर ले आए, ये सब करे, आपका तो भगवान के साथ संबंध है, उनसे मेरे पति के लिए प्रार्थना करो। अब प्रताप राय जी के जीवन में आज पहली बारी जीवन में बड़ा द्वंद आया। वो बोलते क्या करूं, मेरी बहन है, इसके लिए प्रार्थना ना करूं तो ठीक नहीं लगता, और प्रार्थना तो आजकल मैं, आज तक मैंने अपने पुत्र के लिए नहीं करी। वही ठाकुर जी ने जहां भेज दिया वो तो राजी थे, वो तो जेल में जाके भी राजी थे, बस उन्हीं का एक दुख था, अपना तो कोई दुख नहीं था।
मामला नहीं था।
पुत्र पिता मरे कोई दुख नहीं हुआ, माता मरी कोई दुख नहीं हुआ, पुत्र मरा तो भी कोई दुख नहीं, और ठाकुर जी से कोई शिकायत नहीं। अब बोलते अब क्या करूं। अब गए वहां लक्ष्मी के पास और पति उनका लेटा हुआ बहुत बीमार था। बोलते वहां बैठ के उन्होंने बोला आप बोलो ठाकुर को। अब लक्ष्मी ऐसे थी कि ये बोलेंगे तो तो बचेंगे ही बचेंगे, क्योंकि ये तो जिस प्रकार से ठाकुर जी के दर्शन हुए हैं नहीं ये यहाँ आए हैं।
तो बोलते उन्होंने आँख बंद करके भगवान का चिंतन करना प्रारंभ किया। कुछ बोला नहीं, अब अब भगवान तो इच्छा भी जान लेते हैं ना, ध्रुव के भीतर से कैसे इच्छा निकाल ली थी। तो कह रहे आँखें बंद करके चिंतन प्रारंभ किया, इतने में जो उनकी बहन लक्ष्मी थी उसकी भी आँख लग गई अचानक, और दोनों को स्वप्न में ऐसा आया कि विष्णुदूत लक्ष्मी की पति को लेने आए हैं, और विष्णुदूत लेने आए तो बोलते स्वयं विष्णु प्रकट हो गए, और उसने विष्णु, उन्होंने विष्णु दूतों को बोला तुम वापस जाओ, अभी इनको यहीं रहने दो, अभी ये थोड़ा और जीवेंगे क्योंकि हमारे प्रताप राय जी चाहते हैं कि अभी ये थोड़ा और जिए, तो अभी इनको धाम नहीं लेके जाना, अभी यहीं। बोलते उनके जीजाजी जो थे वो खड़े हो गए, उन्होंने कहा क्यों भाई, अरे विष्णुदूत आ गए लेने के लिए, भगवान आप स्वयं आ गए, अब क्यों छोड़ के जा रहे हो मेरे को, अब तो लेके जाओ। बोले हम तो लेने आए थे लेकिन आपके जीजाजी ने रोक दिया, और अगर सॉरी जीजा ने नहीं, आपके साले ने, और प्रताप राय जी रोक दें तो भैया हम लेके नहीं जा सकते। प्रताप राय जी अगर प्रार्थना करें इसको बचा लो तो हम उसको लेके नहीं जा सकते। बोले प्रभु थोड़ा समय दो, मैं प्रताप राय जी के चरणों में पड़ के बोलता हूँ भैया मेरे को जाने दे, मेरे लिए प्रार्थना मत कर। इतने में बोलते प्रताप राय जी की भी आंख खुली और लक्ष्मी जी की भी आंख खुली जो उनकी पत्नी थी। तो उन्होंने लक्ष्मी को बोला बहन आपने कुछ देखा क्या? बोलती हाँ देखा। आपने? बोलते हाँ मैंने भी देखा। बोले भैया ये स्वप्न नहीं है, फिर अगर एक चीज दोनों ने देखी है स्वप्न नहीं है। भैया मैं आपसे हाथ जोड़ती हूँ, प्रार्थना मत करना इनको बचाने के लिए, इन्हें जाने दो, मेरे से गलती हुई, मैंने आपको बोला प्रार्थना करो। प्रताप राय जी ने ठाकुर बोला ठाकुर जो आपकी इच्छा वो होना चाहिए। बोलते उसी समय विष्णु दूत आए और उनको लेके चले गए। तो इसीलिए हम लोगों को लगता है बाहर से, अब ये देखो ये तो आपने भीतर की सुन ली, कौन लेने आया कौन लेने गया। आप बाहर जब बैठे हो आपको नहीं पता वो कहाँ जा रहा है, कौन लेने आया है। हो जरूरी नहीं है विष्णुदूत लेने आए, ये भी हो सकता है कि भजन के कारण जो ये शरीर है इससे अच्छा शरीर अब प्राप्त हो, तो भी प्रोग्रेस हो रही है, तो भी प्रोग्रेस हो रही है, इससे प्रोग्रेस हो रही है, तो वो खुश है, जीवात्मा खुश है। तो हम लोग रोक दें प्रार्थना करके कि नहीं ये नहीं जाए, ये अभी रुक जाए, ये नहीं, ऐसा कारण नहीं है। जोई जोई प्यारो करे सो मोई भावे है। ये मंत्र ये भी समझ लो, जैसे पहले एक रायदास जी का पकड़ा था ना,
जैसे तैसे।
प्रभु मैं जैसो तैसो तेरो, तो ये भी ऐसे जोई जोई प्यारो करे सो मोई भावे। आप जो करो वही ठीक, जो करो वही ठीक, वो ही ठीक है। ये अंतर्दृष्टि सबको नहीं मिल सकती, इसीलिए भगवान अपने भक्त के माध्यम से ये अंतर्दृष्टि दिखाते हैं कि देखो ऐसा होता है। वो कल्याण करने का सोच रहे होते हैं। जब हम बहुत भक्ति करते हैं, भजन करते हैं, भगवान तुरंत हमारे प्रारब्ध काटते हैं। इसलिए कई बार लगता है बड़े दुख आ रहे हैं, जब से भजन शुरू किया बड़े और मुसीबत आ गई, और आ गई, और आ गई। अरे तुरंत फटाफट छोटे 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 में आपके बड़े बड़े प्रारब्ध छोटे छोटे में काट रहे हैं।
और ख़त्म कर रहे हैं क्योंकि अब भगवत धाम लेके जाना है, तो सारे प्रारब्ध उसी में ख़त्म कर रहे हैं थोड़े से समय में। तो इसलिए लगता है कि बड़ी जल्दी जल्दी आ रहे हैं, हम समझते नहीं हैं। पर जोई जोई प्यारो करे सो मोई भावे, अगर ऐसा भाव रहे तो बस फिर सब मंगल ही मंगल है। तो ऐसे ही श्रीवास पंडित का भी अति मंगलमय चरित्र, उनको भगवान से कभी कोई शिकायत, जो हो रहा है प्रभु ठीक ही हो रहा है। इसीलिए भगवान ने कहा, स्वयं भगवान ने अपना, अपने आप को उनको सौंप दिया और बोला आपके हम, मैं और नित्यानंद दो पुत्र हैं, आप चिंता मत करो, आपका एक पुत्र गया और आपको दो पुत्रों की प्राप्ति हो गई। तो स्वयं भगवान अपने आप को अर्पण कर रहे हैं ऐसे अपने प्रिय भक्तों को। तो इसीलिए हम भी भगवान के इसी भाव को धारण करें, जो ही जो ही प्यारो करे सो मोहि भावे, और ऐसे ही अपना जीवन व्यतीत करने का प्रयास करें। आगे फिर कल, तो अब दो दिन नहीं होगी, सैटरडे संडे, हर सैटरडे संडे नहीं तो मंडे से फिर आगे वही लीला प्रारंभ करेंगे। जय राधे।